अब सभी का हमारे चैनल पे जिसका नाम है सिविल इंजिनियर्स प्रोज यहां दोस्तों अभी तक के लिए बहुत बड़ा अपडेट जारी किया गया है बिहार टेकनिकल सर्विस कमिशन यानि बिटी एस से रिलेटेड आपको मालूम है कि बिग्यापन संख्या 01-2019 जुनियर इंजिनियर्स की बाहली बिभाग द्वारा चल रही है आपके काउंसिलिंग सिविल मेकेनिकल और इलेक्ट्रिकल सभी ब्रांचों के काउंसिलिंग परकिरिया समाप्त हो चुकी है लेकिन अभी जो है बहुत बड़ा अपडेट जारी किया गया जी हां दोस्तों इस वीडि अभी नोटिफिकेशन के साथ तो अभी तक के लिए बहुत बड़ा अप्डेट है तो जो भी बीटी एसी के चात्र है हमारे चानल को सब्सक्राइब कर दीजिए वीडियो अच्छा लागे तो लाइक कीजिए ज्याद साथ अपने ग्रूप में जरूर सेयर कीजिए तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो जैसा कि आप मेरे स्क्रीन पर देख सकते हैं बिहार तक सूचना दिया गए हैं बिसाय कैया देखिए बिसाय है कनिय अभियंता के पद पर नियुक्ति हे तू बिस बिद्यालियो कॉलेजियो की मानता के समद में जी हां दोस्तो अभी हम इस वीडियो में जितने भी इनिवर्सिटी के बात करेंगे ठीक है उनका जो है जाज परकिर से विद्याला था बी टीसी में तो जितने भी पोस्त वाले हैं मेकैनिकल इलेक्टिकल शिविल सभी पोस्त वीडियो को देखेंगे मजह ही मजह हैं जिनके जो बिहार के सरकारी कॉलेजिशों से या फिर सरकारी मानेता प्राप्त कॉलेजियों से उन्होंने डिगरी प्राप्त किया है सर्टिफिकेट प्राप्त किया है और उनके पॉइंट कम है तो उनके लिए बल्ले बल्ले हैं ठीक है तो बिहार तकनिके सेवायोग एक्टिव हो चुकी है जितने भी फेक का रास्ता दिखाया जाएगा महा से निदेशान उश्वार उप्युक विषय के समद में कहना है कि विज्ञापन संख्या 01 जितनी भी विभागे सब को यह सुचना दिया जा रहा है अंतरगत कनी अभियांता के पद पर निफ्ति हेत उपरकिरिया अंतिम चरण में जिहा दोस जैसे इतने सारे उनिवर्सिटी का सत्यापन हो जाता है उसके बाद रेजल्ट जारी कर दिया जाएगा इस करम में कतिपे आबेद को द्वारा फरजी विश्वेद्यालो एवन फरजी परमान पत्र बना कर मनमाने अंग प्राप्त करके जिहा दोस्तो जिस छात्रों के जिस आप अब भी सब्सक्राइब कर दिजिए चाहिएं को ऐसे तमाम अप्रेट आपको आगे मिलते रहेंगे तो सुचना दी गई है जो निम्बत है तो इन इन जो है विभाग के दोरा जारी किया गया कि यह सारे इनिवर्सिटी जो है फेक है फरजी है तो बात कर लेते नंबर इस सारे इनिवर्सिटी को फेक करार दिया जा रहा है लेकिन अभी इस पर सत्यापन होना बाकी है जिहां दोस्तों तो आगे बात कर लेते हैं सिरी रोशन कुमार वर्मा दोरा इमेल के मादम से सुचित किया गया था कि अभ्यार्थियों दोरा यूपी गॉर्मेंट पॉल् में ऐसा बिहार गॉर्मेंट में भी होता है यूपी गॉर्मेंट के किसी भी कॉलेज से परती वर्स उतीन टॉपर विद्यार्थियों को मात्र 66% से अधिक नहीं रहा है ऐसा बिहार में भी है कि 84 85% से जादा मार्थ नहीं उठा है लेकिन लोग फिर भी 100-100% तक मार्थ वा बहुत बड़ी खुस खबरी अभी तक के लिए जादे साधे अपने ग्रूप में सेर कीजिए इस वीडियो को स्रीरी सकील अक्तर द्वारा एमेल के माधम से सुचित किया गया है कि गौर्मेंट पॉली टेक्निक लखनों के नाम से फर्जी प्रमान पत्र संगलंग किया गय से सम्बंदित सुचि की छायपरतिस संगलंग किया गया है जिया दोस्तों ठीक है तो बहुत बड़ी गुर्णी जाहिए ऐसा बिहार में भी हो रहा है ऐसा अधर स्टेट में भी हो रहा है जितने भी सरकारी कॉलेज के चातर है चाहे बिहार गौर्मेंट के हो या अधर उठता है फिर भी लोग 90-95% मार्क्स वाले इस फॉर्में इस में अप्लाई किये हुए जिया दोस्तों आगे बात कर लेते हैं कि छायपरतिस संगलंग किया गया है जिसमें एक चिनित अंकित समूं बेराने परतिसाथ से अधिक दरसाए गया है ठीक ऐसे जो भी है जो जिन इनिवर्सिटी के रूप मानेता नहीं रहते हुए इस नाम से परमानपतर संगलंग करने अवेधन के जाने की शुचना दी गई है इस तरह अभी तक संग्यान में आया संस्थानों को अंगित किया गया है अनसंस्थान भी हो सकते हैं तो ऐसे कंडिडेट जो फर्जी है इस जितने भी इनिवर्सिटी का नाम लिए इस इनिवर्सिटी की अलावा भी कोई फर्जी इनिवर्सिटी से आप लोग फॉर्म जामा किये हैं तो आपका सत्यापन होगा आप लोग जेल जाएंगे तो अभी अभी तक के लिए जो भी बिहार गौवर्मेंट के छातरों के लि पर्मान पत्र की जाच कर अतिस्जिग्र आयोग को सुचित करने की किरपा की गई है तो जितने भी इस लिस्ट में संस्थानों के नाम जारी किया गया है उनके पर्मान पंद्र से समय जाच करके अतिस्जिग्र आयोग को सुचित करने की किरपा की गई है जैसे ही यह सारे ठे जितने भी university उन्त का सवत्यापन हो जाता है, उसके बाद आपका list जारी कर दिया जाएगा जैसा कि आपने पहले वाले पहले वाले list में देखा कि इसमेख साव साभ विभाग जारी कर दिया है बिभाग कह दिया है कि जो कनिय भेंता पद पर न्यूकती है तो पर किरिया जो है अंतिम चरण में है तो जल्द ही आपका रिजल्स जारी किया जाएगा और ऐसे जो भी फेक कंडिडेट है उनका खैर नहीं उनको जेल का रास्ता देखना परेगा तो जितने भी बिहार गौर बाद हसे लेयो